हलो गैस तो साउमी ने आज अपना नया फोन रेड्मी 4A लांच कर दिया एंड लांच के साथ साथ ही हम लोग का मन में बहुत सवाल आ चुका है सबसे ज़्यादा सवाल आ रहा है कि हम लोग को कौन सा मोबाईल बाई करना चाहिए है साउमी का रेड्मी 3S और नया लांच किया हुआ रेड्मी 4A नमस्का दोस्तों मैं हूं तनमय और आँ लोग का स्वागत है और आज हम लोग बात करएंगे हम लोग को कौन सा मोबाईल लेना चाहिए साउमी रेड्मी 4a और सामी का रेड्मी 3S अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब बटन में क्लिक कर दीजे और इस घंटे को प्रेस करके अन कर दीजे ताके हम लोग का सब वीडियो आप तक सबसे जल्दी और सबसे पहले पहुंच जाए तो दोस्तों हम लोग कौन सा फोन लेंगे इसके बारे में अगर सोचे तो फोन का हर कुछ हम लोग को देगना पड़ता है जैसे इसका हाड़्वेर डिपर्मेंट इसका लूक, इसका वेट, इसका सौफ्टवेर दिया गया है तो पहले हम लोग अगर देखें तो दोनों का फोन का जो स्क्रीन साइज है दोनों का फोन का स्क्रीन साइज ही 5 इंग ची है वी 294 PPI बट अगर वेट के बारे में बात करें तो Xiaomi Redmi 4A थोड़ा हलका है क्योंकि इसका वेट है 131.5 ग्राम उसके जगा 4 3S का वेट है 144 ग्राम पाएंगे अगर हम लोग hardware department में देखें तो आपको Xiaomi 3S में cortex A53 का octa-core processor मिलेगा और उसके साथ आपको snapdragon 430 का chipset भी मिलेगा मगर अगर आप इसका 4A में देखें तो आपको मिल रहा है cortex A53 1.4 GHz quad-core processor और उसके साथ आपको जो chipset मिल रहा है वो भी कम है ओव है snapdragon का 425 मुझे सबसे बुरा लगा इसका GPU में क्यूंके Redmi 4A में आपको GPU मिलता है 308 का जो की Adreno है और जहां पे आपको 3S में मिल जाएगा 405 का ओवी Adreno तो हम लोग को क्या है हम लोग चाहते है कि हम लोग का जो फोन हो उसमें हम लोग गेम अच्छी तरह खेल सके तो मुझे लगता है 3S में जो गेम चलेगा उसका performance बेटर होगा दिन दा 4A क्यूंके 4A में जो जो specification दिया गया है hardware में वह बहुत ही कम है मैं गारेंटी के साथ कह सकता हूं के 4MA गेम जरूर से लैक करेगा उसके बाद हम लोग अगर कैमेरा की बात करें तो फोन का दोनों फोन में यह कैमेरा सेन दिया हुआ है इसमें भी 13 MP का रियर कैमेरा है अगर हम लोग बैटरी कंपेर करें तो भी हम लोग को 3S को ही बेटर ऑप्शन बोलना पड़ेगा क्यूंके 4MA बैटरी दिया गया हुआ है तो 3,120 mAh नॉन रिमोबल और यहां पर आपको फर्स चार्जिंग भी सपोर्ट नहीं मिलेगा हाला कि 3S में 4100 का बैटरी मिलेगा जो की फर्स चार्जिंग भी सपोर्ट करेगा तो तो आखिर में मैं यहीं बोलना चाहूंगा आप अगर Redmi 4A जो नया लांच हुआ है उसको अगर लेना चाहिए तो आपको 5,990 यानि अबाउट 6,000 पे करना परेगा बट अगर आपको एक अच्छा हार्डवेर का फोन चाहिए जो की पर्फर्फरमेंस अच्छा आपको दे कैमेरा ठीक ठाक हो और अब में को आपका गेमिंग पर् सब्सक्राइशन नहीं रहेगा कि आप और एक 1,000 एक्ट्रा डेके रेडमी 3S ले लिजे क्योंकि रेडमी 3S मुच बेटर दन दा रेडमी 4A हां रेडमी 4A इस प्राइस टैग में अब से बढ़िया अप्शन है अभी के लिए क्योंकि अभी रेडमी 4A के सिवा कोई भी फो इतना अच्छा स्पेसिफिकेशन नहीं दे रहा है तो अगर आपका बजेट जस्ट थाउजन ही है तो आप रेडमी 4A ले सकते हैं मगर अगर आप 1000 एक्स्ट्रा दे सकते हैं तो मेरा सेलेशन नहीं रहेगा आप रेडमी 4A नहीं लेके रेडमी 3S लीजिए क्योंकि उसका अच्छा है कंपेर टू रेडमी 4A तो शुक्रिया दोस्तों मेरा यह वीडियो को देखने के लिए अगर आपको इस वीडियो में कुछ इंफर्मेशन मिला तो एक लाइक कर दीजे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेट करना मत बुलिएगा और अगर आप मेरे चनल कर दोस्तों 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 झाल झाल